नमस्कार, मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Adhikar Express. आप लोग किसी घटना या विवाद को लेकर कभी न कभी पुलिस स्टेशन या थाने में अवश्य गए होंगे और SHO यानी पुलिस स्टेशन के प्रभारी से सहायता मांगी होगी, लेकिन अभी भी बहुत से लोग यह नहीं जानते हैं कि जिस SHO के पास वह न्याय की आशा में गए हैं वह कौन है और जनता के प्रति उसके क्या कर्तव्य हैं। चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि SHO कौन होता है और उसके कार्य क्या होते हैं। SHO का full form station house officer होता है। इसे हिंदी भाषा में स्टेशन हाउस अधिकारी कहा जाता है। स्टेशन हाउस पुलिस स्टेशन का एक पर्यायवाची है और SHO भारत में एक पुलिस स्टेशन का प्रभारी अधिकारी कहलाता है। यह इंस्पेक्टर यानी निरीक्षक रैंक का पुलिस अधिकारी होता है। पुलिस विभाग की भारत की आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। पुलिस स्टेशन में SHO के पद पर कार्य करने वाले अधिकारी को प्रदेश सरकार नियुक्त करती है। यह पुलिस स्टेशन का इंचार्ज होता है। इनकी सीधी भर्ती नहीं की जाती है। सब इंस्पेक्टर के पद पर कार्य करने वाले अधिकारियों को ही पदोन्नत करके SHO बना दिया जाता है। यह इंस्पेक्टर यानी निरीक्षक रैंक का थाने का सबसे ऊंचे पद का अधिकारी होता है। इंस्पेक्टर की वर्दी पर दोनों कंधे की ओर तीन स्टार लगे होते हैं। साथ ही एसआई और एएसआई की वर्दी की तरह कंधे पर एक लाल और नीले रंग का फीता लगा होता है। इसके बाद हम आपको बताते हैं कि SHO यानी पुलिस स्टेशन प्रभारी अधिकारी के कार्य क्या होते हैं। SHO किसी क्षेत्र के पुलिस स्टेशन का प्रमुख अधिकारी होता है। अपने स्टेशन का प्रतिनिधित्व को पूरा करने का काम करता है। वह पुलिस स्टेशन के सभी कार्यों की देखरेख करने का काम करता है। SHO पुलिस स्टेशन में सभी आने जाने वाली डाक का सर्वेक्षण करता है। SHO अपने पुलिस स्टेशन में कानून व्यवस्था को बनाए रखता है। SHO अपने क्षेत्र में जनता से संपर्क का कार्य करता है और करवाता है। वह जुलूस, धरना, प्रदर्शन, मेला, धार्मिक आयोजन और त्योहारों पर शांति व्यवस्था की स्थापना करता है। SHO सब इंस्पेक्टर यानी उप निरीक्षक से बड़े पद पर काम करता है। SHO के अधीन सब इंस्पेक्टर, हेड कांस्टेबल यानी दीवान और कांस्टेबल यानी सिपाही की एक टीम काम करती है। वह पुलिस स्टेशन के तीनों अतिरिक्त प्रभारी निरीक्षकों और एएसआई यानी सहायक उप निरीक्षक के कार्यों का पर्यवेक्षण करता है। SHO थाना परिसर और पुलिसकर्मी आवास का अनुरक्षण, परीक्षण और मरम्मत करवाता है।
वह प्रार्थना पत्रों का थाने के समस्त कर्मचारियों के बीच आवंटन करता है। SHO अपने पुलिस स्टेशन के क्षेत्र के अभियोगों का पंजीकरण करता है और अधीनस्थों से करवाता है। वह अपने क्षेत्र के साइबर क्राइम के मामलों की विवेचना करता है। SHO अपने क्षेत्र में हुए गंभीर अपराधों के घटना स्थल का निरीक्षण करता है। वह अपने पुलिस स्टेशन क्षेत्र में अपराधों के मामले की जांच करता है। SHO अपने पुलिस स्टेशन की तरफ से न्यायालय में उपस्थित होता है। वह भारतीय पुलिस के नियमों के अनुसार न्यायालय में आरोप पत्र दायर करता है। SHO सभी गंभीर अपराधों के घटनास्थल का निरीक्षण तथा पीड़ितों की सुरक्षा प्रदान करता है। SHO बीट, पेट्रोलिंग, नाकाबंदी, बंदोबस्त जैसे कार्यों की व्यवस्था करता है। वह पुलिस स्टेशन का प्रभारी अधिकारी होता है, जो पुलिस स्टेशन के कार्यों की देखरेख अपने तरीके से करता है। SHO अपने क्षेत्र में चुनावी अपराधों के रोकथाम के लिए कार्य योजना बनाता है। वह अपने पुलिस स्टेशन क्षेत्र के रेलवे स्टेशन की देखरेख करता है। आपको बता दें कि हमारे देश में पुलिस के लिए ड्यूटी यानी कर्तव्य निर्वहन के लिए कोई निश्चित समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है। यह प्रथा अंग्रेजों के समय से चली आ रही है और अंग्रेजों के बनाए कानून के आधार पर अभी भी हमारी पुलिस कार्य कर रही है। अब हम आपको बताते हैं कि SHO और डीएसपी यानी डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के बीच अंतर क्या है। डीएसपी का full form deputy superintendent of police होता है, जिसे हिंदी में पुलिस उप अधीक्षक कहा जाता है, जबकि उत्तर प्रदेश में इसे सीओ यानी सर्किल ऑफिसर कहा जाता है। डीएसपी जिले की एक तहसील यानी सब डिवीजन का पुलिस प्रभारी होता है, जो पुलिस अधीक्षक के अधीन कार्य करता है, जबकि SHO के एक पुलिस स्टेशन का प्रभारी होता है, वह डीएसपी के नीचे यानी उसके अधीन कार्य करता है। डीएसपी तहसील के पुलिस अधिकारी के रूप में जिलों के लगभग 10 पुलिस स्टेशनों का प्रभारी होता है, जबकि SHO किसी क्षेत्र के एक पुलिस स्टेशन का प्रमुख या प्रभारी होता है। SHO किसी भी अपराध के मामले को डीएसपी को भेजता है। डीएसपी तहसील के अंतर्गत आने वाले सभी पुलिस स्टेशनों यानी थानों के क्षेत्रों की कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए जिम्मेदार होता है, जबकि SHO केवल एक पुलिस स्टेशन क्षेत्र में कानून व्यवस्था को बनाने के लिए जिम्मेदार होता है। डीएसपी तहसील के अंतर्गत आने वाले सभी पुलिस स्टेशनों के SHO police अधिकारियों और कर्मचारियों के कार्यों का पर्यवेक्षण करता है, जबकि SHO केवल पुलिस स्टेशन के तीनों अतिरिक्त प्रभारी निरीक्षकों, एएसआई और कर्मचारियों के कार्यों का पर्यवेक्षण करने का अधिकार रखता है। डीएसपी अपने क्षेत्र की जनता और उनकी संपत्ति की रक्षा करता है और अपराध को रोकता है, जबकि SHO केवल अपने पुलिस स्टेशन में आने वाले क्षेत्र की जनता और उनकी संपत्ति की रक्षा के लिए जिम्मेदार होता है और अपराध को रोकता है। यदि आपके मन में कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए बॉक्स में अपना प्रश्न पूछ सकते हैं और प्रतिक्रिया भी दे सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद।
Adhikar Express के नए वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी को जरूर दबाएं और लोक सेवा अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता के लिए हमारी मदद करें।